Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HPSSC Hamirpur से रिलेटेड दो क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट जो है वो कि फाइनल क्वेश्चन Paper किस तरह से बनता था और ये Paper leak कहाँ से ये Paper leak हुआ, क्या यहाँ पे वजह रही, तो उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो ये जो क्वेश्चन Paper होता था, इसके लिए जो HPSSC के सचिव रहते थे वो एक पैनल बनाते थे Paper, Paper set करने के लिए, एक एक्सपर्ट पैनल, जहाँ से सात आठ क्वेश्चन Paper बनाए जाते थे। फिर जो फाइनल क्वेश्चन Paper रहता था वो उन सभी क्वेश्चन Paper का एक मिक्स रहता था। वहाँ से किसी Paper से कुछ क्वेश्चन उठाए जाते थे, किसी से कुछ, और फिर एक फाइनल Paper बनाया जाता था। तो जो लोग भी Paper set करते थे तो उनको जो है वो सचिव को Paper देना होता था, चाहे वो मेल के थ्रू भेजते हैं चाहे डायरेक्ट जाके देते। फिर उसके बाद क्या होता था कि उसको सेफली रख लिया जाता था ताकि वो leak ना हो। उसके बाद क्या होता था कि जैसे कोई भी एग्ज़ाम पोस्ट कोड जो है वो नियर बाई जैसे डेट अनाउंस हो चुकी है तो एक वीक पहले जो है वो Paper को प्रिंट करवाया जाता था। और ये भी एक मतलब ऐसा होता था कि जो Paper प्रिंट करने वाली प्रेस है उनको भी पता नहीं होता था। आपने देखा होगा कि एक कोड रहता है जो नीचे मेंशन होता है, तो एक कोड होता था, कोड के तहत इनको भेजा जाता था डाक के माध्यम से प्रेस के पास, वहाँ पे Paper छपाए जाते थे और सात दिन पहले ये चीज़ होती थी। और उसके बाद क्या होता था कि जब दो दिन रहते थे तब इन पेपर्स को हर एक डिस्ट्रिक्ट मतलब एसडीएम ऑफिस इनको पहुंचाया जाता था। वहाँ से ये जो है वो स्कूल को जाते थे, लेकिन ये स्कूल उसी दिन पहुंचते थे सुबह जब एग्ज़ाम होता था। तो कुछ इस तरह से ये प्रोसेस रहती थी। लेकिन उस एग्ज़ाम जो उस क्वेश्चन Paper की एक कॉपी सचिव के पास रहती थी, जिसको कि जो सीक्रेसी ब्रांच रहती थी वहाँ पे प्रिंट करके संभाल के रखा जाता था और ये Paper वहीं से leak हुआ है। तो आपका, आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि उसको क्यों रखते थे, जब कुछ कैंडिडेट अब्सेंट होते हैं तो वहाँ से भी तो क्वेश्चन Paper वापस आते होंगे, लेकिन उस क्वेश्चन Paper को रख लिया जाता था। और इसका, इसके लिए भी एक रूल है, जब HPSSC Hamirpur बना था तो उसमें जो कोई भी पोस्ट कोड का जब एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है तो उसके क्वेश्चन Paper को लाइफ टाइम जो है वो संभाल के रखना पड़ता है। और 10 सालों तक उस क्वेश्चन Paper की पाँच कॉपी विद आंसर की और विद एक्सपर्ट पैनल जिन्होंने Paper set किया है उनके नाम के साथ उनको संभाल के रखना पड़ता है। कुछ ये रूल्स बने थे जब HPSSC Hamirpur बना था। तो ये जो क्वेश्चन पेपर्स leak हुए तो ये वही वजह रही जहाँ पे इनको संभाल के रखा जाता था सीक्रेसी ब्रांच में, वहाँ से इनकी कॉपी निकाल ली गई क्योंकि वहाँ प्रिंटर से इनको प्रिंट करा जाता था, तो वहाँ से एक कॉपी लेके इनको leak किया गया। तो ये पूरा प्रोसीजर रहा। बाकी मैंने आपको बता दिया कि जो एक्सपर्ट पैनल रहते हैं वहाँ पे मल्टीपल क्वेश्चन Paper बनाए जाते थे और वहाँ से जो है वो एक लास्ट में फाइनल क्वेश्चन Paper बनता था, जहाँ पे अलग-अलग क्वेश्चन Paper से क्वेश्चन उठा के एक फाइनल Paper बनाया जाता था। तो तभी आपको जो एरर देखने को मिलते थे आंसर की में, वो उस वजह से भी कई बार होते थे, क्योंकि कई बार जो Paper set करने वाले होते हैं, पैनल जो रहता है, उन्होंने क्वेश्चन Paper जो होते हैं वो इंटरनेट से भी कॉपी करे हुए होते हैं। रिसेंटली आपने बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम देखे जहाँ पे सारा क्वेश्चन Paper जो है वो अब इंटरनेट से कॉपी होके आते हैं, क्योंकि इतना टाइम कोई नहीं लगाता था, क्योंकि किसी को नहीं पता होता था कि फाइनल क्वेश्चन Paper उनका होगा। और यहाँ पे आपको पता है कि बुक्स भी आजकल कोई प्रेफर नहीं करता है, डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड करी जाती है। और इंटरनेट पे भी काफ़ी पीडीएफ्स और वेबसाइट पे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, तो कोई भी कोई कुछ भी क्वेश्चन डालेगा, अगर वो खुद क्रिएट नहीं करता है क्वेश्चन, कहीं से उठाता है क्वेश्चन, तो हंड्रेड परसेंट चांस है कि इंटरनेट पे अगर आप उस क्वेश्चन को कॉपी करोगे तो वो आपको आराम से मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये टोटल सिस्टम रहा। बाकी आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।